हेलो दोस्तों डिस इस मी ग्रेस तरिल और मैं आ गई हूँ वापस एक नए अपिसोड और फाशन पुलिस के साथ एक ऐसा शो जहां मैं करूंगी डीकोड इस अपते के टीवी सेलेफ्स के बेस्ट और वेल थोड़े से फाशन डिजास्टर्स के बारे में मेरे इस हफते के लिस्ट में कुछ आक्टरस ने तो किया फुल ओन मोड में सली और लगता है कुछ का तो फाशन जीपीए सी लॉस्ट हो गया था तो चलो शुरू करते हैं हू रॉग डिट हू शॉग डिट लेस्टीक लोग शुरुआत करते हैं इस हफते की वर्स्ट्रेस टीवी सलब के बारे में मुझे सी आईडी की याद आ गई हलीशा कुछ तो गरवड है यहां और फिर पहना तो लेके मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया अधन अक्ट्रेस आ लाइक हलीशा लेकिन यह आउट फिर देके मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूँ ऐसा लगता है पिक्निक ब्लांकेट को ओड कहीं आ गई है हलीशा ना तो इननों अक्सेसराइज किया ना ही अपने बालों को ढंक से स्टाइलिंग की I mean hellie you can do so much better please next time से अपने स्टाइलिस को बोलना आप पर कुछ एक्स्पेरिमेंट करें next up on the list I have रश्मी दिसाय मेरे इस हफते के list में यह बेस्ट ड्रेस में ही आती है because आपको अगर नवरातरी के लिए अपना कुछ स्टाइलिंग टिप्स चाहिए अगर गरवा करने के लिए कुछ आउटफिट चाहिए तो रश्मी दिसाय का यह लहंगा चोली परफेक्ट है and the way she has accessorized it, it really goes well not to forget her traditional nose pen ring, it really stands out. क्या खिलर लुक्स है रश्मी, kudos to you अब आती है ईशा मालविया Big Boss 17 के घर में ईशा मालविया ने हजारो दिल जीता अपने स्टेंट से she was one of the most talked about contestants of the season लेकिन घर से निकलने के बाद भी इन्होंने अपने स्टाइल से हम सब का दिल जीता है बार बार इनकी एक इंस्टाग्राम लुक से लगता है she is a total fashion दीवा और इनका इस हफते का लुक भी वैसा ही किलर वाइब दे रहा था हूं इस हफते पहना एक फिष्टे लहंगा विध इंट्रिकेट मिर्ड डीटिलिंग जिसको देखकर आखों को थंड़क ही मिल गई खुदी देख लीजिए Isha complimented her look with stone-stodded earrings and matching layered neck piece she opted for glossy pink lips, long eyelashes and shimmery eyeshadow और ये रही अनुपमा के काव व्या मिलता शर्मा इन्होंने recently show छोड़ा है लेकर उसके बाद इनका कुछ fashion sense गरवर सा लग रहा है इन्होंने जो पहना इस हफते थोड़ा confusing हो गया हमारे लिए styling right is important guys, ये golden rule याद रखना मतल सा कि ये look को देखिए she wore a black top with a black skirt जो सास में जचा रहे इन्होंने ना तो अपने look को बचाने की कोशिश की अपने कुछ accessories के साथ और इनके सर पर जो ये big flower headband रखा है ये तो proper look को बिगाड रहा है next up, I have Tejasi Prakash on the list OMG Queen को देख रहे हो, ऐसा लग रहा है मान लो Cinderella का ही makeover हो perfect glam, perfect sass, perfect elegance, sab kuch on point I personally love her brown printed floral dress and the way she has accessorized it with a choker 10 on 10 points to her अब बात करते हैं और्फी जावेद के, needless उसे ये मिरे इसपते की worst stress टेलब में आती हैं अब हम सब को पता है और्फी जावेद का style थोड़ा bold है, लेकिन और्फी कभी-कभी bold को थोड़ा hold करना पड़ेगा इस बार का dress इनका थोड़ा experimental था, ऐसा लग रहा था कि मानो अभी science labs उटके आ गई हो Sorry ओर्फी, बट ये कुछ जचा नहीं अब आती है हम सब की favorite श्वेता तिवारी, killer confidence, boss lady vibes and age-defying looks श्वेता जी का fashion sense तो हमेशा सही impeccable रहा है और इस अफते भी इन्होंने सब को पीछा छोड़ दिया The actress was seen wearing a flow-length red gown that perfectly accentuated her hourglass figure Take a look Shweta's outfit had a deep-wee neckline and voluminous full sleeves Her outfit also featured a high slit giving us a peak of her perfectly toned legs And last में लिस्ट में आती है, Sherlyn Chopra Unfortunately, worst dress category में यह outfit मुझो लगता है अभी ही rocket ship से गिरा हो Sherlyn, I am personally belched by your lehenga choli And these sleeves on your blouse aren't really helping अगर कोई inspiration चाहिए आपको नवराथे में क्या नहीं पहनना चाहिए Sherlyn का यह look देख लो दोस्तों, यह थी मेरे इस अपते के list best dress और worst dress TV stars का क्या आप agree करते हो? या किसी और नदिल जीत लिया आपका? बताये मुझे इन दी comment section below Until then, this is me Grace Terrell signing off But I'll catch you again next week with yet another episode of Fashion Police Only on Teletalk India तब तक के लिये remember to stay stylish, stay fabulous and keep your closet organized!